नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Instagram में followers कैसे बढ़ाएं। जी हां, आप तो सोच रहे होंगे इसमें ये क्या नया लेके आया होगा। YouTube में काफी सारे वीडियोस हैं Instagram के ऊपर followers बढ़ाने के लिए, पर इस वीडियो में आपको कुछ स्पेशल बताने वाला हूं कि इस लेजिट वे में कैसे Instagram के followers आप बढ़ा सकते हैं। जी हां, ये तीन ट्रिक मैं आपको जो बताऊंगा उससे आप सिर्फ एंड तक देखना और उसके बाद आप देखना कमाल कैसा होता है। इससे आपके लेजिट वे में followers बढ़ने वाले हैं। चैनल पे नया है तो Subscribe कर दीजिए और नोटिफिकेशन वाली घंटी प्रेस करना ना भूलें, जो आपको नोटिफाई कर देगा जब मैं नए वीडियोस लाऊंगा। तो इसी के साथ हम ये ट्रिक्स शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, इस ट्रिक को आजमाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सीधा आप अपने Instagram पे जाइए। यहाँ पे मैंने एक रेफरेंस के लिए प्रोफाइल ले लिया है, तो यहाँ पे सिर्फ आप जाइए सर्च में। सर्च में जाने के बाद आप कोई भी अपना फेवरेट एक्टर का नाम टाइप किए। समझ लीजिए मैं दीपिका पादुकोण टाइप कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ये आ गया। दीपिका पादुकोण टाइप करने के बाद समझ लीजिए आपको ये फॉलो का ऑप्शन है। फॉलो करने के बाद आप देखिए सजेस्टेड फॉर you में काफ़ी सारे एक्टर या एक्ट्रेस के वहाँ पे आपको प्रोफाइल आएंगे, तो उसको आपको क्या करना है, फॉलो करते जाना है। फॉलो करते जाने के बाद कंटिन्यूस आप फॉलो कर दिए, फॉलो करते रहिए, फॉलो करते रहिए, फॉलो करते रहिए। आपको एक बात मैं इंपॉर्टेंट बता दूं जो आपको कोई वीडियो में किसी ने नहीं बताया होगा, वो ये है कि आपको कहाँ के फॉलोअर्स चाहिए, वहाँ के अगर आप एक्टर या एक्ट्रेस को फॉलो करेंगे तो वहाँ के ही आपको followers गेन होंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, तो इसे आप माइंड में रखिए या फॉलो करिए। और याद रखिए कि आपको ये फॉलोअर जो फॉलोइंग कर रहे हैं आप, उसको आपको पचास से साठ के बीच में रखना है। लाइक साठ क्रॉस नहीं करना चाहिए। अगर साठ आप क्रॉस कर देते हैं फॉलोअर फॉलोइंग मिला के, तो आपका प्रोफाइल उस दिन के लिए बैन हो सकता है, आधे घंटे या एक घंटे के लिए। तो इसको आप देखिए, यहाँ पे ऐसे मैंने फॉलो कर दिया तो आप खुद देखेंगे कि यहाँ पे अभी फॉलोअर बढ़ते जा रहे हैं। आपको अभी तक आप देख रहे होंगे तो ये देखिए कितने ज़्यादा फॉलोअर्स यहाँ बढ़ चुके हैं, तैंतीस फॉलोअर्स बढ़ चुके हैं इतने देर में ही। तो इससे आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा followers इंक्रीज हो चुके हैं। ये टेक्निक आप फॉलो कर सकते हैं।
तो दूसरा टेक्निक है जिसको मैंने नाम दिया है Instagram S E O। जी हाँ, जैसे Instagram का वैसे तो कोई एस ई ओ होता नहीं है, पर मैंने इसे इसलिए ऐसा नाम दिया है क्योंकि ये सही में कुछ काम करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, पॉपुलर हैशटैग फॉर इंस्टाग्राम्स। जी हाँ, इससे आप गूगल में सर्च करिएगा और जो भी आप फोटो अपलोड करने वाले हैं और जो लोकेशन में आप फोटो अपलोड करने वाले हैं वो लोकेशन का अगर आप नाम दे के वो हैशटैग कॉपी करके उसे अपने कैप्शन में डाल देते हैं तो वो बहुत ज्यादा पॉपुलर होने के चांसेस रहते हैं। उससे आपको लाइक भी आते हैं और followers भी काफी ज्यादा गेन होते हैं।
तो समझ लीजिए आपने एक फ़ोटो अपलोड की कहीं पे कोई मॉल वगैरह में, और वो मॉल का नाम है साउथ सिटी मॉल, तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं P O P U L R popular hashtags for South City Mall Instagram. जी हाँ, ये अगर आप टाइप करके इसका जब सर्च मारेंगे देखेंगे आपको बहुत सारे ऐसे हैशटैग मिल जाएंगे। उससे आप हैशटैग को फॉलो करके जब आप इसको खोलेंगे देखिए बहुत सारे यहाँ पे हैशटैग आ चुके हैं। इस और उसके बाद आप क्या करिए, यहाँ पे ऐसे आप कॉपी कर सकते हैं सारे हैशटैग्स को, और उसके बाद यहाँ पे कॉपी करके उसके बाद आप सीधा जाइए अपने Instagram में, जो भी फोटो आपको अपलोड करना है उसे आप अपलोड कीजिए। अपलोड करने के बाद समझ लीजिए तो मैंने बाई चांस रेफरेंस ले लिया है, जब आप अपलोड करेंगे तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में ये सारे हैशटैग आपको पेस्ट कर देना है। और आप याद रखिए यहाँ पे इतने सारे जो हैशटैग है उतना यूज़ नहीं करना है आपको, इसमें से आपको मैक्सिमम सेवन टू टेन के बीच में ही लिमिटेशन रखनी है। उतने लिमिटेशन रख के उसके बाद जब आप ये पोस्ट करेंगे तो आप खुद ब खुद देखेंगे कि काफ़ी सारे आपके लाइक और फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं। Like around ten to twelve followers बढ़ जाएंगे और लाइक तो आप बहुत ज़्यादा आपको मिल सकता है।
तो दोस्तों तीसरी टेक्निक जो है वो है बहुत स्पेशल टेक्निक की एक स्पेशल तरीके से अगर आप डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो उससे भी आपके फॉलोअर्स बढ़ या घट सकते हैं। जी हाँ, ये एक टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है, बहुत लोगों को ये मालूम नहीं है, पर आप डिस्क्रिप्शन में जो चीजें लिखते हैं वो भी Instagram एस ई ओ के में काउंट होता है। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, एग्जाम्पल आप देखिए अभी।
अब आप देख रहे होंगे मैं सर्च पे आ गया हूँ Instagram के। यहाँ पे जब मैं देखता हूँ, यहाँ पे आने के बाद जब मैं डिजिटल मार्केटिंग टाइप कर रहा हूँ तो वहाँ पे देख सकते हैं आप डिजिटल मार्केटिंग काफ़ी सारे प्रोफाइल दिखा रहे हैं। ये प्रोफाइल में आप सब में एक कॉमन चीज़ नोटिस कीजिएगा। जैसे मैं इनके प्रोफाइल में गया, इनके प्रोफाइल में लिखा हुआ है डिजिटल मार्केटिंग। यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग के यूजर नेम में ही लिखा हुआ है। ऊपर से फिर से अब इनके जब प्रोफाइल में जा रहा हूँ तब उनने में भी डिजिटल मार्केटिंग लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे इनके प्रोफाइल में गया तब यहाँ पे भी डिजिटल मार्केटिंग लिखा हुआ है। इससे हमें ये पता चलता है कि अगर आपने प्रोफाइल में डिजिटल मार्केटिंग या आर्टिस्ट हैं या आप जो भी वायलिन प्ले करते हैं, कोई भी काम अगर आप करते हैं उसको यूजर नेम के साथ अपना कोरिलेट कर देते हैं, चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपकी प्रोफाइल ऊपर आएगी सर्च में और इससे काफ़ी ज़्यादा फॉलोअर्स बढ़ने के चांसेस क्रिएट होते हैं।
तो इसी के साथ इस वीडियो को यही समाप्त करता हूं दोस्तों। मुझे मालूम है ये वीडियो आपको देख के बहुत मजा आया होगा, बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन जरूर बताएं, और मेरे चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, और मैं अलविदा कहता हूं आपको SHAW SPEAKS से।